Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, आज के वीडियो में बहुत ही अच्छे क्वेश्चन रखे गए हैं और आज का वीडियो आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, पूरा वीडियो देखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, दो साल में दो प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से आठ सौ आठ रुपए के ऋण का वार्षिक भुगतान ज्ञात करें। यह साधारण ब्याज के इंस्टॉलमेंट वाला क्वेश्चन है, यानी कि किस्त वाला क्वेश्चन है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। अब देखिएगा, यहां पे दो साल के लिए क्वेश्चन हो या पांच साल के लिए हो, तीन साल के लिए हो, कितने साल के लिए भी हो, आपको मैं एक शॉर्टकट मेथड बताता हूं इसका, ठीक है। शॉर्टकट मेथड, क्योंकि शॉर्टकट मेथड से ही हम कम समय में एग्जाम में कर पाते हैं, लॉन्ग मेथड से तो हमें करना ही नहीं है। शॉर्ट मेथड क्या है कि देखिएगा, दो साल के लिए है ना, तो पहले साल का ब्याज मान लीजिए आपको सौ ही देना है, पहले साल का, ठीक है, पहले साल का सौ देना है। दो साल के लिए है, पहले साल का सौ देना है, तो दूसरे साल का जो होगा उसमें दो परसेंट की दर से देना है, यानी कि सौ का दो परसेंट दो हो जाएगा, मतलब एक सौ दो देना है। क्लियर इतनी बात, यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं। पहली साल का सौ देना है, दो साल में से दूसरी साल का दो परसेंट देना है, मतलब एक सौ दो परसेंट देना है। अब हम इसको जब जोड़ेंगे, सौ और एक सौ दो मिलकर के हो जाएगा दो सौ दो। तो यहां पे वैल्यू कितनी आई, दो सौ दो आई है, और जबकि यहां वैल्यू आपको दे कितनी रखी है, आठ सौ आठ दे रखी है, तो दो सौ दो की वैल्यू यहां पे आठ सौ आठ के बराबर है। इतना समझ में आ गया। और हमें वैल्यू क्या निकालनी है, सौ परसेंट की निकालनी है। वार्षिक भुगतान ज्ञात करें, हमको वैल्यू निकालनी है सौ परसेंट की, तो कैसे निकालेंगे, इस आठ सौ आठ में इस दो सौ दो से डिवाइड कर देंगे, सौ परसेंट का मान निकालने के लिए सौ से हम मल्टीप्लाई कर देंगे। देखिएगा, दो सौ दो से आठ सौ आठ ये चार बार में कट जाएगा, और चार का मल्टीप्लाई आप सौ से करोगे तो ये हो जाएगा चार सौ। तो वार्षिक भुगतान जो हो जाएगा वो चार सौ रुपये हो जाएगा। पहला ऑप्शन है सही जवाब। बात क्लियर होगी सभी को। चलिए, अगर कोई भी बच्चा ऐसा है जिसको समझ में नहीं आ रहा तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन इसी पर आधारित है, अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, पांच परसेंट साधारण ब्याज की दर से चार वर्ष में दस हजार सात सौ पचास रुपए की राशि देय है, तो वार्षिक किस्त क्या होगी? कितने समय के लिए भाई ये? चार वर्ष के लिए। तो मैंने आपको बता दिया है कि पहले वर्ष का सौ ही रहेगा, है ना, पहले वर्ष का सौ। अब चार वर्ष में से पहले वर्ष का सौ है तो दूसरे वर्ष का क्या हो जाएगा भैया, दूसरे वर्ष में रेट जोड़ेंगे, यानी कि सौ का पांच परसेंट जोड़ेंगे तो एक सौ पांच, ये दूसरा वर्ष हो गया। तीसरे में फिर से पांच जोड़ेंगे तो एक सौ पांच में पांच जोड़ देंगे तो एक सौ दस, ठीक है। फिर से पांच जोड़ेंगे तो एक सौ पंद्रह, तो एक बरस, दो बरस, तीन वर्ष, चार वर्ष के लिए होगा, चार वर्ष की बात थी। इनको जब आप सभी को जोड़ोगे तो ये 430 हो जाएगा। तो यहां पे वैल्यू 430 है और वैल्यू हमें कितनी दे रखी है, 10,750, ठीक है, 10,750 हमें वैल्यू दी गई है, ये वैल्यू हमारे पास 10,750। तो 430 की वैल्यू 10,750, हमें 100% का मान निकालना है तो कैसे निकालेंगे, इसमें 430 से हम डिवाइड कर देंगे, 100% का मान निकालने के लिए 100 से मल्टीप्लाई। अब देखिए एक जीरो से यहां पे एक जीरो कट जाएगा, बिल्कुल कट गया। 43 से 1075 ये 25 बार में कट जाएगा और 25 का मल्टीप्लाई 100 से कर दोगे तो ये 2500 हो जाएगा। तो किस्त का मान क्या होगा, 2500 रुपए। ये आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब है, 2500, यानी कि सी ऑप्शन में दिया गया है, बिल्कुल सही जवाब। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, कौन सी वार्षिक किस्त 1740 रुपए के ऋण को 8% वार्षिक साधारण ब्याज की दर से 5 वर्षों में अदा कर देगी? अगर कोई बच्चा ऐसा है अभी भी समझ में नहीं आ रहा हो, ये क्वेश्चन आपको अलग सा लग रहा हो, वैसे ही होगा। कितने समय के लिए, 5 वर्षों के लिए है। तो पहले वर्ष का तो मैं बता चुका हूं 100 ही रहेगा। दूसरे वर्ष में क्या करेंगे हम, इसको प्रतिशत वैल्यू को जोड़ते हुए चलेंगे, यानी कि 100 का 8% निकालेंगे तो 108 हो जाएगा। फिर से 8% निकालेंगे तो 116, 8 में 8 जोड़ते जाओ इस तरीके से, फिर 8 जोड़ेंगे 124, फिर 8 जोड़ेंगे 132। देखो एक वर्ष, दो वर्ष, तीन वर्ष, चार वर्ष, पांच वर्ष के लिए हो गया। अब सबको इनको जोड़ लो, जब जोड़ोगे तो ये हो जाएगा 580। तो यहां पे वैल्यू कितनी है 580, और जबकि रियल में कितनी दे रखी है 1740, यही तो है। तो 580 की वैल्यू बराबर है 1740 की, हमें तो 100% की निकालनी है, तो कैसे निकालेंगे आपको बता चुका हूं। 1740 में 580 से डिवाइड कर देंगे और 100% का मान निकालने के लिए 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे। 0 से 0 चला जाएगा, 58 से 174 तीन बार में कट जाएगा और 3 का मल्टीप्लाई 100 से कर दोगे तो 300 आपका आंसर आ जाएगा। ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है 300। डी ऑप्शन में मिल जाएगा, ऑप्शन डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, अब देखो प्रश्न का टाइप चेंज हो गया, मैं साधारण ब्याज के किस्त वाले प्रश्न करा के अब दूसरे टाइप पे आ गया। प्रश्न है 4 की पावर ट्रिपल नाइन को 7 से विभाजित करने पर शेषफल क्या होगा। इसका भी मैं आपको शॉर्टकट मेथड बताऊंगा कि जब पावर सम हो, पावर जब सम हो चाहे कितने भी बड़ी क्यों ना हो, पावर पहले आप 2 रखेंगे, अगर 2 रखने से आंसर नहीं आएगा तो फिर 4 रखेंगे, ठीक है। यदि पावर विषम हो, पावर यदि विषम हो तो पावर पहले एक रखेंगे, अगर एक रखने से आंसर नहीं आएगा तो फिर तीन रखेंगे। अब देखिए पावर यहां क्या है, नौ सौ निन्यानवे यानी कि विषम पावर है। जब विषम पावर है तो पहले पावर में एक रखूंगा, तो चार की पावर में एक रखूंगा और डिवाइड कितने से करना है, सात से। तो चार की पावर एक का मान चार ही रहेगा, सात से डिवाइड करूंगा तो डिवाइड नहीं होगा, चार में सात से डिवाइड नहीं होगा, दशमलव में होगा तो दशमलव में तो आंसर है नहीं। जब एक रखने से आंसर नहीं मिले तो मैंने बताया फिर तीन रखिए, तो चार की पावर एक रखने से आंसर नहीं मिला, चार की पावर अब तीन रखेंगे और सात से हमें विभाजित करना है, सात से विभाजित करना है। चार की पावर तीन का मान होता है चौसठ, सात से करेंगे डिवाइड, सात निम तिरसठ कट गया, चौसठ में से तिरसठ कट गया तो बचा क्या आपके पास शेष, एक शेष बचा, एक शेष बचा है, यही हो जाएगा आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब एक, सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है यदि x बराबर चौदह, y बराबर पंद्रह, z बराबर सत्रह है तो x की पावर तीन प्लस y की पावर तीन प्लस z की पावर तीन minus three x y z का मान ज्ञात करें। देखिए ये प्रश्न अलजेब्रा चैप्टर से है और फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। अगर आपको अलजेब्रा के फॉर्मूला याद है तो आप इस प्रश्न को बना पाओगे, वरना छोड़ के ही आना पड़ेगा। अब देखिए ये जो है ना, ये फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, ये फॉर्मूला दे रखा है आपको, इसका फॉर्मूला क्या होता है, ये कितने के बराबर होता है, आपको अगर याद है तो कर पाओगे वरना नहीं। ये कितने के बराबर होता है मैं आपको बताता हूं। One by two into x plus y plus z into x minus y का whole square plus y minus z का whole square plus z minus x का होल स्क्वायर, इतने के बराबर होता है। जहां ये वैल्यू लिखी हुई है वहां पे आप इसको लिख सकते हैं और जहां ये लिखा हुआ है वहां पे आप इसको लिख सकते हैं। अब होगा इस प्रश्न का आंसर, देखिएगा वन बाई टू कैसे होगा। देखिए ये तीनों को जोड़ने के लिए बोला, एक्स वाई जेड तीनों को जोड़ने के लिए बोला, तीनों को जोड़ दो, चौदह और पंद्रह उनतीस, उनतीस और सत्रह छियालीस, इसको सबको हमने जोड़ा छियालीस आ गया। ठीक है, चलिए अब इसको देखते हैं। एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर, यानी कि एक्स और वाई का अंतर करके होल स्क्वायर। एक्स चौदह है, वाई पंद्रह है, पंद्रह में से एक्स में से पंद्रह घटाना, वाई को घटाना ना, एक्स में से वाई, तो प्लस के चौदह में से प्लस का पंद्रह घटाऊंगा तो घटेगा नहीं, यानी कि माइनस का एक आएगा और माइनस का एक का स्क्वायर हो जाएगा एक, ठीक है, एक हो जाएगा, इसका स्क्वायर एक plus y minus z, y पंद्रह है उसमें से z को घटा दो तो z minus का ज्यादा हो जाएगा, माइनस का दो आएगा और माइनस का दो का स्क्वायर करेंगे तो प्लस, प्लस का चार आ जाएगा, प्लस z में से घटाना x, z आपका सत्रह है उसमें से x घटाना यानी कि चौदह, बचेगा तीन, तीन का स्क्वायर नौ, ठीक है, चलिए one by two into forty six into नौ चार तेरह, तेरह और एक चौदह, कटा लीजिए, दो से कटा लूंगा चौदह को सात बार में, सात का मल्टीप्लाई छियालीस से करेंगे तो ये हो जाएगा तीन सौ बाईस। ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा तीन सौ बाईस। देखिए किस ऑप्शन में, बी ऑप्शन में मिल जाएगा, ये आपका बिल्कुल सही जवाब है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, इसको देख लीजिए, बहुत अच्छा सवाल है। अब आप इस पे जब ध्यान देंगे ना तो देखिएगा जीरो दशमलव दो पांच तीन, जीरो दशमलव दो पांच, यानी कि एक ही संख्या दो बार है मल्टीप्लाई में। जब एक ही संख्या दो बार तो मैं इसे ए मान सकता हूं, ये भी ए है और ये भी ए है, तो मतलब ए का स्क्वायर हो गया। अब ये माइनस है, माइनस का टू फाइव थ्री पॉइंट के बाद तो ये ए है माइनस का, इसको हम बी मान लेते हैं। जीरो दशमलव जीरो सिक्स सेवन, जीरो दशमलव जीरो सिक्स सेवन इंटू जीरो दशमलव जीरो सिक्स सेवन, तो ये मल्टीप्लाई है ना, तो मैंने इसको बी माना है और ये भी बी माना है, बी का मतलब बी से होता है बी स्क्वायर हो जाएगा, और ये ए है मल्टीप्लाई में बी। ठीक है, तो मैं इसको देख फॉर्मूले के अनुसार लिखूंगा, फॉर्मूले के अनुसार इस चीज को लिख सकते हैं। ए इंटू ए मतलब ए स्क्वायर माइनस का ए बी प्लस का बी स्क्वायर, यही तो बी मल्टीप्लाई बी मतलब बी स्क्वायर, ये हो गया। ठीक है, क्लियर यहां तक। बटे में देखो क्या है, ये मैंने ए माना है दो सौ तिरपन को, दो सौ तिरपन गुने दो सौ तिरपन गुने दो सौ तिरपन, तीन बार दिया गया ना, तीन बार का मतलब क्या है ए का क्यूब, फिर साइन प्लस का है, फिर क्या दे रखा है six seven six seven six seven, यानी कि मैंने सिक्स सेवन को क्या माना था बी, बी का मल्टीप्लाई तीन बार दिया गया मतलब ये बी का क्यूब दिया गया। अब देखिए इसको कर लीजिए, A cube plus B cube का फॉर्मूला अगर आपको याद है प्रश्न में कोई दिक्कत नहीं होगी, आसानी से आप कर पाओगे। चलिए A square minus A B plus का बी स्क्वायर, और इसका फॉर्मूला क्या होता है, A cube plus B cube का फॉर्मूला मैं यहां पर लिख देता हूं, ये कितने के बराबर होता है, ये होता है A plus B into A square minus A B plus का बी स्क्वायर, ये इतने के बराबर होता है इसका फॉर्मूला। जहां ये लिखा हुआ है वहां इतना लिख सकते हो, जहां ये लिखा हुआ वहां इतना, ये बराबर होता है। तो चलिए ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कटा, माइनस के ए बी से माइनस के ए बी कटा, बी स्क्वायर से बी स्क्वायर कटा, बचा क्या आपके बात में ए प्लस बी, यही तो बचा ए प्लस बी, और ऊपर के बटे में ये ए प्लस बी जो है ये बटे में दे रखा है, यानी कि एक के बटे में दिया गया ये एक के बटे में ए प्लस बी। चलिए एक ए प्लस बी दोनों को जोड़ दो, यानी कि ए की वैल्यू कितनी है जीरो दशमलव दो पांच तीन प्लस बी की वैल्यू है जीरो दशमलव जीरो सिक्स सेवन, इन दोनों को हमें जोड़ देना है। ठीक है, ध्यान दीजिए जोड़ देना है। तो इनको जब मैं जोड़ूंगा सात और तीन दस का जीरो, कैरी का वन, छह पांच ग्यारह, कैरी का वन बारह, कैरी का वन बारह, कैरी का फिर से वन, जीरो और टू टू ही रहेगा, जो कैरी का वन था थ्री वही आ जाएगा। ठीक है, ये आ गया हमारा जोड़ने के बाद में, ये दशमलव के बाद में इस चीज को मत भूलिएगा, और एक के बटे में है इस चीज को भी मत भूलिएगा। चलिए अब मैं यहां लिख लेता हूं, ये दशमलव है ना, दशमलव के बाद तीन संख्या, तो ऊपर तीन जीरो आ जाएंगे, नीचे रह गया तीन सौ बीस। अब दशमलव हट गया यहां से क्योंकि ऊपर जीरो पहुंच गए तीन। अब देखिए एक जीरो से मैंने एक जीरो ये कैंसिल कर दिया, एक जीरो से एक जीरो जब कैंसिल कर दिया, मैं बत्तीस से, से कटाऊंगा, बत्तीस त्रिक का छियानवे, चार बचेगा नहीं जाएगा, दशमलव लगेगा। अब देखो तीन के बाद दशमलव वाला ऑप्शन कौन सा है, एक ही ऑप्शन है, तो यही मेरा सही जवाब हो जाएगा। उम्मीद करूंगा कि सभी बच्चों को एक एक स्टेप समझ में आया होगा, कोई जल्दबाजी मैंने यहाँ पे नहीं की है। तो आपको वीडियो को भाई लाइक करना है अधिक से अधिक और शेयर कर देना है सभी बच्चों के पास जितने बच्चे तैयारी कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।